नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के एक Practice Set के बारे में, जिसमें आपको 30 प्रश्न मिलेंगे और तीसों के तीसों ही प्रश्न दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आने वाले CTET EXAM के लिए। इस Practice Set के माध्यम से दोस्तों आप यहां पर आपका आकलन लगा पाएंगे। यदि आपके सामने इस तरीके से 30 प्रश्न आ जाएँ तो उसमें आप कितने नंबर ला सकते हैं। तो कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और आज के वीडियो में आपको कितने नंबर आए। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे ऐप्स TET SUCCESS को डाउनलोड नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहां पर आपको 15,000 से ज़्यादा क्वेश्चन से मिलेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपनी रेटिंग दे दीजिएगा और अपना सुझाव जरूर दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है बाल विकास का। बाल विकास का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि जिन बच्चों में औसत से अधिक वृद्धि होती है वे शारीरिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास में भी काफ़ी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। यहाँ पर आपको बताना है वो कौन सा सिद्धांत बताता है बाल विकास का। चार विकल्पों में से परस्पर संबंध का सिद्धांत, विकास क्रम की एकरूपता का सिद्धांत, एकीकरण का सिद्धांत या फिर विकास की दिशा का सिद्धांत। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बाल विकास का परस्पर संबंध का सिद्धांत यह बताता है कि जिन बच्चों में औसत से अधिक वृद्धि होती है वे शारीरिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास में भी काफ़ी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से किसे बाल मनोविज्ञान की उपयोगिता के अंतर्गत नहीं रखा जा सकता? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न में पूछा गया है चार विकल्पों में से किसे बाल मनोविज्ञान की उपयोगिता के अंतर्गत नहीं रखा जा सकता। बालक के भविष्य के बारे में पूर्व कथन में सहायक, बाल निर्देशन में सहायक, शिक्षक की आर्थिक प्रगति में सहायक या फिर बालकों के व्यक्तित्व विकास को समझने में उपयोगी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बालक के भविष्य के बारे में पूर्व कथन में सहायक, इसे बाल मनोविज्ञान की उपयोगिता के अंतर्गत नहीं रखा जा सकता। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, प्रकृति पोषण विवाद निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यहाँ पर आपको बताना है प्रकृति पोषण विवाद चार विकल्पों में से किससे संबंधित है। अनुवांशिकी एवं वातावरण, व्यवहार एवं वातावरण, वातावरण एवं जीव विज्ञान या फिर वातावरण एवं पालन पोषण। तो यहाँ पर जो प्रकृति पोषण विवाद संबंधित है वो अनुवांशिकी एवं वातावरण से संबंधित है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रिक्त स्थान के अतिरिक्त सभी वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं। यहाँ पर आपको बताना है किसके अतिरिक्त सभी वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं। पौष्टिकता की गुणवत्ता, संस्कृति, शिक्षा की गुणवत्ता या फिर शारीरिक गठन। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा शारीरिक गठन। शारीरिक गठन के अतिरिक्त सभी वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, अपनी कक्षा के बच्चों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करने के लिए शिक्षक को अपना बर्ताव रिक्त स्थान रखना चाहिए। किस प्रकार का बर्ताव रखना चाहिए दोस्तों? शिक्षक को अपनी कक्षा के बच्चों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करने के लिए सहानुभूतिपूर्ण किंतु कठोर, स्नेह और सहानुभूतिपूर्ण, सामान्य या फिर कठोर। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो शिक्षक को अपना बर्ताव रखना चाहिए वो स्नेह और सहानुभूतिपूर्ण रखना चाहिए। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी तथा विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तत्व है। यहाँ पर कौन सा आवश्यक तत्व है? परिवार एवं पड़ोस है, गांव एवं शहर है, देश एवं राजनीति है, या फिर परिवहन एवं संचार साधन है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा परिवार एवं पड़ोस समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी तथा विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तत्व है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, यहाँ पर कूट में आपको आंसर देना है। आप अपनी कक्षा के बालकों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं, इसके लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा कदम उठाएंगे? यहाँ पर आपको बताना है, तीन विकल्प आपको दिख रहे हैं, इसमें से आपको कौन सा कदम उठाएंगे आप, इसके बारे में आपको बताना है। कूट में आंसर देना है केवल ए, ए एवं बी, बी एवं सी या फिर ये सभी। तो यहाँ पर आप जो कदम उठाएंगे वो ये रहेंगे कि बालकों को स्कूल की परंपराओं से परिचित कराएंगे, बालकों में सामाजिक आदर्श स्थापित कराएंगे और बालकों को समाज में प्रचलित मान्यताओं के विषय में जानकारी देंगे। तीनों ही कदम उठाएंगे। आप अपनी कक्षा के बालकों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं तो आपको ये तीनों ही कदम उठाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो ये सभी होगा। फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है? यहाँ पर जो लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत है इसमें वो कौन सा स्तर है जो नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है? स्तर तीसरा, चौथा, पहला या फिर दूसरा। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में स्तर दूसरा नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न में पियाजे के सिद्धांत के अनुसार आपको बताना है चार विकल्पों में से कौन सा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा। भाषा, सामाजिक अनुभव, परिपक्वन या फिर क्रिया क्रियाकलाप। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा सामाजिक अनुभव। ये व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा पियाजे के सिद्धांत के अनुसार। तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की के सिद्धांत में विकास के निम्नलिखित में से कौन से पहलू की उपेक्षा होती है? यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से वाइगोत्स्की के सिद्धांत में कौन से पहलू की उपेक्षा होती है? सामाजिक, सांस्कृतिक, जैविक या फिर भाषाई। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जैविक। वाइगोत्स्की के सिद्धांत में विकास के जैविक पहलू की उपेक्षा होती है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, एक वर्ष तक के शिशु जब आंख, कान व हाथों से सोचते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्तर शामिल होता है। मूर्त सक्रियात्मक स्तर, पूर्व सक्रियात्मक स्तर, इंद्रिय जनित गामक स्तर या फिर अमूर्त सक्रियात्मक स्तर। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा इंद्रिय जनित गामक स्तर। जब एक वर्ष के शिशु आंख, कान व हाथों से सोचते हैं तो इंद्रियजनित गामक स्तर शामिल होता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, आजकल बुद्धि परीक्षण का उपयोग शिक्षा जगत में हो रहा है। बुद्धि परीक्षण का निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग बालक के विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से कौन सा उपयोग बालक के विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है। शैक्षिक मार्गदर्शन, बुद्धि परीक्षण के परिणाम के आधार पर अधिक बुद्धि वाले बालकों पर अन्य बालकों की तुलना में अधिक ध्यान देना, अच्छी अधिगम प्रणाली के प्रयोग के लिए बुद्धि परीक्षण करना या फिर बुद्धि परीक्षण के आधार पर छात्रों का वर्गीकरण करना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बुद्धि परीक्षण के परिणाम के आधार पर अधिक बुद्धि वाले बालकों पर अन्य बालकों की तुलना में अधिक ध्यान देना, ये बालक के विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी बुद्धि की परिभाषा नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। चार विकल्पों में से आपको बुद्धि की परिभाषा कौन सी नहीं है इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर पहला विकल्प है बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, बिल्कुल सही है, ये बुद्धि की परिभाषा है। बुद्धि ज्ञान अर्जन करने की क्षमता है, बिल्कुल सही है। जीवन की अपेक्षाकृत नवीन परिस्थितियों से अपना सामंजस्य करने की व्यक्ति की योग्यता ही बुद्धि है, ये भी बिल्कुल सही है। राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक शक्ति प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त उक्ति बुद्धि है, ये बुद्धि की परिभाषा नहीं है। इसलिए यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, एक ही कक्षा शिक्षण का निष्पादन भिन्न भिन्न होता है, निम्नलिखित में से कौन सा कारण इसके लिए सर्वाधिक उत्तरदायी हो सकता है? यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से कौन सा कारण सर्वाधिक उत्तरदायी हो सकता है। छात्रों की बुद्धि में अंतर, छात्रों के अभिप्रेरण में अंतर, छात्रों की रुचि में अंतर या फिर छात्रों की शारीरिक शक्ति में अंतर। तो यहाँ पर जो कारण इसके लिए सर्वाधिक उत्तरदायी हो सकता है वो होगा हमारा छात्रों की बुद्धि में अंतर। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, किसी बच्चे के चिंतन में आयु के बढ़ने के साथ साथ किसकी प्रधानता बढ़ती है? यहाँ पर आपको बताना है किसकी प्रधानता बढ़ती है किसी बच्चे के चिंतन में आयु के बढ़ने के साथ साथ तर्क की, सामान्यकरण की, आत्मकेंद्रीकरण की या फिर जीववाद की। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा किसी बच्चे के चिंतन में आयु के बढ़ने के साथ साथ तर्क की प्रधानता बढ़ती। किसकी प्रधानता बढ़ती है? तर्क की प्रधानता बढ़ती है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? यहाँ पर चार विकल्पों में से आपको बताना है कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है। प्राक कल्पना का निर्माण करना, प्राक कल्पना का परीक्षण करना, समस्या के प्रति जागरूकता या फिर प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा समस्या के प्रति जागरूकता ही समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, चिंतन अनिवार्य रूप से एक संज्ञानात्मक गतिविधि है, मनोगति प्रक्रिया है, मनोवैज्ञानिक परिघटना है या फिर भावात्मक व्यवहार है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा चिंतन अनिवार्य रूप से एक संज्ञानात्मक गतिविधि है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशिष्टताएं रिक्त स्थान कहलाती है। क्या कहलाती है? लिंग भूमिका अभिवृत्ति, लिंग भूमिका दबाव, लिंग भूमिका रूढ़िबद्धता या फिर लिंग भूमिका नैदानिकी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशिष्टताएं लिंग भूमिका रूढ़िबद्धता कहलाती है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, कक्षा में लिंग रूढ़िबद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को युवकों को जोखिम उठाने और निर्भीक बनने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। युवकों युवतियों को एक साथ अपारंपरिक भूमिका में रखना चाहिए। अच्छी युवती अच्छा युवक कहकर शिक्षार्थियों के अच्छे कार्य की सराहना करनी चाहिए या फिर कुश्ती में भाग लेने के लिए युवतियों को निरुत्साहित करना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा कक्षा में लिंग रूढ़िबद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को युवकों युवतियों को एक साथ अपारंपरिक भूमिकाओं में रखना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, समाजीकरण में सम्मिलित है सांस्कृतिक समचरण और विद्रोहियों को निरुत्साहित करना, व्यक्तिक व्यक्तित्व विकास, बच्चों को लेबलों में समायोजित करना या फिर संवेगात्मक समर्थन उपलब्ध कराना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो समाजीकरण में सम्मिलित है वो सांस्कृतिक समचरण और व्यक्तिक व्यक्तित्व विकास है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, कक्षा में विद्यार्थियों के व्यक्तिगत विभेद लाभकारी नहीं है क्योंकि अध्यापकों को वैविध्यपूर्ण कक्षा को नियंत्रित करने की आवश्यकता है। हानिकारक है क्योंकि इनसे विद्यार्थियों में परंपरा द्वंद्व उत्पन्न होते हैं। अनुपयुक्त है क्योंकि ये सर्वाधिक मंद विद्यार्थी के स्तर पर पाठ्य, पाठ्यचर्या के स्थानांतरण की गति को कम करते हैं, या फिर लाभकारी है क्योंकि ये विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचनाओं को खोजने में अध्यापकों को प्रवृत्त करती है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा कक्षा में विद्यार्थियों के व्यक्तिगत विभेद लाभकारी है क्योंकि ये विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचनाओं को खोजने में अध्यापकों को प्रवृत्त करती है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। यह सिद्धांत संबंधित है, यहाँ किससे संबंधित है? यह सिद्धांत व्यक्तिगत भिन्नता से है, बुद्धि के सिद्धांत से हैं, वंशानुक्रम से हैं या फिर पर्यावरण से हैं। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा यह सिद्धांत व्यक्तिगत भिन्नता से संबंधित है। यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, वह मूल्यांकन जो विद्यालय परिषदों के दिशा निर्देशों के आधार पर तो किया जाता है किंतु परिषद या फिर बोर्ड स्तर पर नहीं, क्या कहलाता है? यहाँ पर आपको बताना है वहाँ क्या कहलाता है। विद्यालय आधारित मूल्यांकन, निरीक्षण, अवलोकन या फिर व्यापक मूल्यांकन। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा वहाँ विद्यालय आधारित मूल्यांकन कहलाता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम के मूल्यांकन की विशेषता नहीं है? यहाँ पर आपको चार विकल्पों को ध्यान से पढ़ना है और इसमें आपको बताना है कौन सी अधिगम के मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। यह मूल्यांकन शिक्षा प्राप्ति के बाद किया जाता है। इसमें सूचना को सामान्य रूप से अंकों अथवा ग्रेडों में रूपांतरित किया जाता है। इसमें सूचना अध्यापक द्वारा एकत्र की जाती है या फिर इसमें सूचना छात्रों के द्वारा स्वयं एकत्र की जाती है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा चार विकल्पों में से जो अधिगम के मूल्यांकन की विशेषता नहीं है वो यह है कि इसमें सूचना छात्रों के द्वारा स्वयं एकत्र की जाती है। यहाँ अधिगम के मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, आजकल विद्यालय आधारित मूल्यांकन की चर्चा की जाती है। इसके अंतर्गत अध्यापकों को विद्यार्थी के बारे में निम्नलिखित में से क्या जानने का अवसर प्राप्त होता है? यहाँ पर आपको बताना है क्या जानने का अवसर प्राप्त होता है अध्यापकों को शिक्षार्थियों के बारे में। वे क्या सीखते हैं, वे क्यों सोचते हैं, वे कैसे सीखते हैं। केवल पहला सही है, बी एवं सी, ए एवं सी या फिर ये सभी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा आजकल विद्यालय आधारित मूल्यांकन की चर्चा की जाती है। इसके अंतर्गत अध्यापकों को जो विद्यार्थियों के बारे में जानने का अवसर प्राप्त होता है वो यह है कि वे क्या सीखते हैं, वे क्यों सोचते हैं और वे कैसे सीखते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो ये सभी होगा। फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, व्यक्तिक विभिन्नताओं को समझने का प्रयत्न सबसे पहले किसने किया? जेम्स ड्रेवर ने, स्किनर ने, टाइलर ने या फिर गाल्टन ने? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो व्यक्तिक भिन्नताओं को समझने का प्रयत्न सबसे पहले किया वो गाल्टन द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? गाल्टन द्वारा किया गया। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, आप अपनी कक्षा में छात्रों में परिपक्वता का अवलोकन करने पर कि कुछ छात्र आयु के पहले परिपक्वता प्राप्त कर चुके हैं, जबकि छात्र परिपक्वता प्राप्त करने की आयु में तो हैं लेकिन उनमें परिपक्वता है, इसका कारण क्या हो सकता है? यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से कि इसका कारण क्या हो सकता है। कक्षा में उनके बैठने का क्रम, व्यक्तिगत भिन्नता, विद्यालय आने व जाने के उनके भिन्न साधन या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका कारण हो सकता है वो व्यक्तिगत विभिन्नता हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के लिए तार्किक आधार है। क्या तार्किक आधार है दोस्तों? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के लिए सीखने के एक से अधिक पक्षों का आकलन, आकलन के अवसरों का अधिगमनीकरण, मानव व्यक्तित्व के समग्र प्रकृति या फिर शिक्षकों पर बोझ बढ़ाना। तो यहाँ पर जो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के लिए जो तार्किक आधार है वो आकलन के अवसरों का अधिगमनीकरण। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में निम्नलिखित में से किसका मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए? यहाँ पर चार विकल्पों में से आपको बताना है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में किसका मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए। छात्रों के विभिन्न विषय क्षेत्रों के कौशल, छात्रों के विभिन्न विषय क्षेत्रों में सफलता का स्तर, छात्रों की सामाजिक आर्थिक स्थिति या फिर छात्रों के व्यक्तिगत कौशल, रुचि एवं अभिवृद्धि। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में जिसका मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए वो छात्रों की सामाजिक आर्थिक स्थिति है। यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला रहेगा। और यहीं पर हमारे जो तीस प्रश्न थे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के वो यहीं पर समाप्त होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे ऐप TET SUCCESS को आपने डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने रेटिंग दे दीजिएगा और अपना सुझाव जरूर दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से कि वह ऐप्स आपको कैसा लगा। तो जल्द ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।